आपके हिसाब से दुनिया की सबसे बड़ी AI कंपनी कौन सी है? वेल, ये आंसर देने से पहले ये बात करते कि आखिर AI का ये जो ट्रेंड है ये कहाँ से है, क्योंकि artificial intelligence ऐसा नहीं कि दो तीन साल में आ गई, आज से दस साल पंद्रह साल पहले भी AI थी, इसकी बातें होती थी, लेकिन हाँ इतनी ज्यादा पॉपुलर नहीं थी। और 2022 में जब open AI अपनी ChatGPT लेकर आती जो कि जीपीटी थ्री के ऊपर बेस्ड थी, उसके बाद AI का एक कल्चर यहाँ पे मार्केट में बहुत तेजी से फेमस होता है, जिसके बाद दुनिया की हर एक कंपनी, हर एक इंसान AI के बारे में बात करता है, क्योंकि जीपीटी थ्री जैसी चीज इससे पहले हमने यहाँ पे देखी नहीं थी। ये एक लार्ज language model था जिसके साथ आप यहाँ पे इंटरेक्ट कर सकते थे, लेकिन ये जीपीटी थ्री को बनाने के लिए open AI को कई सालों की research और कई सालों की मेहनत लगी थी और एक ऐसी कंपनी बन के रह गए थे जिसके ऊपर किसी को भी बिलीफ नहीं था कि एकदम से इतनी बड़ी कंपनी बन जाएगी। और आज के समय में जीपीटी थ्री के बाद GPT three point five, GPT four, GPT four O भी बनाते हैं लोग, यहाँ तक कि डाल ई है जो कि इमेज जनरेट यहाँ पे कर सकती है। इसके साथ ही open AI ने सोरा बनाया है जिसके अंदर आप सिर्फ स्टोरी लिख के वीडियो क्रिएट कर सकते हो और AI की ना जाने क्या क्या चीजें कर रही है और एक स्टैंडर्ड दिखाई कि artificial intelligence ये हो सकता है और आप इसका डेली लाइफ में यूज कर सकते हो। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि open AI ने जो चीजें करी इससे मिलती जुलती चीजें आपको हर जगह देखने को मिलती है। स्पेसिफिकली बात करें तो ज्यादातर ऐप जो AI होने का दावा करती है वो इनडायरेक्टली में ChatGPT का रैपर ही है, यानी कि बैक एंड में ChatGPT की एपीआई को यूज करेंगी और उसके बाद उसे अपने हिसाब से ट्विक करके आपको रिजल्ट यहाँ पे ला कर देंगी। लेकिन इन द एंड यहाँ पे जो open AI की ChatGPT वही यहाँ पे काम कर रही है। इवन आप लोगों का Apple की Apple इंटेलिजेंस के बारे में पता है, वहां पे कुछ चीजें तो Apple अपने आईफोन में यहाँ पे करवा रहा है, लेकिन कुछ ऐसी चीजें जिसके लिए वो open AI पर रिलाई करेगा और उसकी ChatGPT को इंटीग्रेट करेगा। मार्केट में बहुत ही कम कंपनीज है जो खुद की लेवल की AI यहाँ पे क्रिएट कर सकती है। और पता है AI क्रिएट करने के बाद जो सबसे बड़ा बेनिफिट है पता है यहाँ पे किस कंपनी को मिला, वो थी NVIDIA। NVIDIA को सिर्फ इसलिए मिला क्योंकि NVIDIA एक ऐसी कंपनी बन के सामने आई जिसने मार्केट के अंदर गेमिंग से अपनी शुरुआत करी थी, गेमिंग के ग्राफिक कार्ड बनाती थी, लेकिन गेमिंग का कल्चर से उसे सक्सेस नहीं मिली, उसे सक्सेस मिली जब उसने AI के ऊपर पिवट कर दिया। बेसिकली जीपीयूज जो NVIDIA बनाती थी वो AI के लिए बहुत ज्यादा कैपेबल थे, जिस कारण से वो लोग मार्केट के अंदर AI वाले हार्डवेयर को निकाल पाए जिस पे ChatGPT रन होता है, और दूसरी कंपनीज को भी हार्डवेयर यहाँ पर दे पाए जिससे वो लोग भी अपनी AI और उसमें यहाँ पे काम कर सके। इस वजह से AI के अंदर अगर किसी भी कंपनी को हार्डवेयर की जरूरत है तो वो NVIDIA के ऊपर ही फोकस करता है, जिस कारण से वो वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी बन के बैठे हुए हैं, क्योंकि उनका वैल्यूएशन पिछले एक साल में बहुत ही ज्यादा हाई जा रहा है। इसके साथ ही NVIDIA के अंदर एक इंटरेस्टिंग चीज मैंने देखी कि यहाँ पे ये लोग AI पे काम कर रहे हैं, एक अच्छी चीज है, लेकिन इन्होंने पार्टनरशिप दूसरी कंपनीज के साथ भी करी है। जैसे कि आप लोगों को इलॉन मस्क का एक्स याद है, उन्होंने यहाँ पे एक्स AI यहाँ पे कंपनी शुरू करी, खुद का एलएलएम निकाला ग्रॉक नाम से, और एक्स AI सुपर कंप्यूटर्स के ऊपर काम करती है जो कि design and developed by Nvidia. Even open AI के सर्वर्स NVIDIA पे चलते हैं। और हाल ही में NVIDIA ने यह अनाउंस किया कि इंडिया में रिलायंस के साथ AI इंफ्रास्ट्रक्चर को ये लोग इंडिया में भी सेटअप करेंगे। यहाँ पे रिलायंस है, जियो जो कि अपने जियो ब्रेन्स करके AI बना रहा है, वो यहाँ पे उसके सर्वर्स इंडिया में देखने को मिले। लेकिन बात आती है कि AI का यूज हमने काफी अच्छे तरीके से देखा, लेकिन फ्यूचरिस्टिक चीजें बहुत ज्यादा हो सकती है। सैम ऑल्टमैन इनका कहना है कि अभी जो आप AI यूज कर रहे हो, दो साल बाद अगर आप जो चीजें हम देख रहे हैं, बना रहे हैं, अगर आप उसे देखोगे ना तो आपको ये चीजें कुछ भी नहीं लगेंगी, क्योंकि artificial intelligence एक ऐसा रहेगा कि ह्यूमन इंटेलिजेंस जैसे आपके लिए काम करेगी। और हो सकता है कि हम फ्यूचर में एजीआई के ऊपर भी मूव कर जाएं। अब एजीआई सिंपल सी बात यह है कि हमारी वैसी इंटेलिजेंस जो बिल्कुल इंसान जैसे सोचे, देखे, चीजों को समझे। और यहाँ पे सॉफ्ट बैंक के सीईओ का यह भी कहना है कि आने वाले समय में आर्टिफिशियल सुपर इंटेलिजेंस भी होगी, जो हम शायद 2035 पे देख पाए। लेकिन जो फ्यूचर में AI के और क्या-क्या चीजें हो सकती है, वो एक इंटरेस्टिंग चीज है, वो होगी Physical AI, जिसे NVIDIA ने यहाँ पे दिखाया। Physical AI सिंपल सी चीज ये रहेगी जहां पे आपके एक रोबोट्स वगैरह होंगे जिसके अंदर हार्डवेयर भी होगा और सॉफ्टवेयर में AI रन करेगी, जो वो यहाँ पे ह्यूमन से भी इंटरेक्ट कर पाएंगे और यहाँ पे छोटे बहुत काम कर पाएंगे। जैसे टेस्ला ने अपना साइबर रोबोट यहाँ पर दिखाया था, और Physical AI भी एक आने वाले समय बड़ा कंसेप्ट होगा। दूसरी कंपनीज के बारे में बात करें तो Microsoft एक ऐसी कंपनी जिसने शुरुआत में ही AI को डेवलप कर दिया था और अपने प्रोडक्ट के अंदर AI को इंटीग्रेट करना शुरू कर दिया था। और यहाँ पे उसकी जो मदद है वो भी open AI ने करी थी, क्योंकि open AI के अंदर Microsoft ने मेजर इन्वेस्टमेंट कर रखी थी। और जो बिंग था उसने भी यहाँ पे अपना सर्च इंजन यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया था जो AI पावर्ड था। इवन Windows के अंदर जो copilot होता है वो पूरी की तरीके से यहाँ पे डिपेंडेंट और उन्होंने कुछ चीजें इन हाउस बनाई, कुछ जगह ChatGPT की मदद ली है। और इसके साथ ही इनका प्लान ये था कि यहाँ पे अपने हर प्रोडक्ट के अंदर AI को इंटीग्रेट करें, इवन ऑन डिवाइस AI को भी यहाँ पे लेकर आए, जो हमने Windows 11 के नए वर्जन के साथ देखा जिसे copilot+ भी कहा जाता है, जिसके अंदर आप AI वाले टास्क एक लैपटॉप के अंदर डायरेक्टली यहाँ पे कर सकते हैं। तो वो भी एक एडवांटेज Microsoft को मिला है और उसने अर्ली अडॉप्टर बनी AI का, इस वजह से वो मार्केट में तेजी से यहाँ पे काम कर रही थी। वहीं बात करें Google की, तो शुरुआती दिनों में ऐसा लग रहा था कि Google AI वाले रेस में थोड़ा पीछे रह गई, क्योंकि सबसे ज्यादा बातें Google ही कर दी थी AI की। लेकिन क्या हुआ कि जब ChatGPT और Microsoft ने अपना बिंग वगैरह दिखा दिया, उसके हिसाब से जो AI जो Google दिखाया तो बहुत ज्यादा बैकवर्ड लगने लगी थी। इसलिए अपना बार्ड उन्होंने बनाया जो कि एक एलएलएम बेस्ड था, उसके बाद उसे रीब्रांड किया gemini के रूप में, और Gemini AI को वो लोग आगे उन्होंने फोरफ्रंट पर रखा। और आज के समय में Google की बात माने तो Google के अंदर AI उसके हर एक प्रोडक्ट के अंदर इंटीग्रेट है, और इवन Google जो है वो अपने डे टू डे टास्क के अंदर भी AI का यूज करता है। जैसे कि Google सर्च का 25% को 2024 में AI के थ्रू लिखा गया। और इसके साथ ही Google जो वो Android के अंदर AI वगैरह को इंटीग्रेट करा। और देख के अच्छा लगता है कि ये Google उन चुनिंदा कंपनीज में से है जिसने AI के अंदर काम किया और खुद का एलएलएम बनाया और उसे एडवांस करने में लगा है, और फ्यूचर भी उन्हें पता है कि क्या चीजें हो सकती है, और अपनी सर्च इंजन और हर जगह वहां पे काम कर रहा है, जिस कारण से उसे एडवांटेज मिला कि वो ChatGPT का रैपर ना होते उसके प्रॉपर अल्टरनेटिव यहाँ पे क्रिएट करे। ऐसे ही यहाँ पे xAI ने जो ग्रॉक बनाया था वो भी यहाँ पे टोटली यहाँ पे डिफरेंट है। तो हाँ, ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स है जो काफी बड़ी बड़ी कंपनीज कर रही है। इसके अलावा कई सारी कंपनीज ने अपने एलएलएम क्रिएट करे, लेकिन कोई भी उस लेवल पे नहीं जा पाए। इंडिया में कृत्रिम नाम का एक एलएलएम आया था, वो इतना ज्यादा एडवांस नहीं है। ऐसी जी फोर्टी टू AI कंपनी है जो कि नंदा एलएलएम उन्होंने क्रिएट किया है, वो भी इतना ज़्यादा एफिशिएंट मेरे को नहीं लगा। लेकिन अभी भी देखा तो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा धीरे धीरे इवॉल्व हो रही है और artificial intelligence का एक जो वर्जन होता है वो हमें देखने में बहुत टाइम लगेगा। अगर हम बात करें दुनिया की सबसे बड़ी AI कंपनी कौन सी है तो वैल्यूएशन वाइज तो NVIDIA होती है, लेकिन टेक्निकली open AI जो काम कर रही है वो नंबर वन काम कर रही है। इसके साथ ही AI से रिलेटेड बात आती है कि AI का यूज करके क्या वाकई में जॉब्स यहाँ पे जाएंगे, क्योंकि अक्सर हम ऐसी रिपोर्ट सुनते रहते हैं कि इस कंपनी ने यहाँ पे इतने लोगों को ले ऑफ कर दिया और वहाँ पे AI का यूज करेगी। देखो सिंपल सी बात है कि अगर आप AI का यूज करोगे, AI सीखोगे और अपने आप को अपस्किल करोगे तो डेफिनेटली जॉब्स वगैरह में आगे चल के कोई दिक्कत नहीं होने वाली। लेकिन हाँ, अगर आप इसको टोटली इग्नोर कर दोगे तो यार आपके साथ फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है। और artificial intelligence को अपनाना बिल्कुल वैसा है जैसे कि लोगों ने कुछ साल पहले कंप्यूटर्स को अपनाया, फिर लैपटॉप्स को अपनाया था, फिर मोबाइल फोन्स को अपना लिया। सेम हम चीज AI के साथ भी देखेंगे। और हाँ, AI का नाम पे बज़वर्ड इतना ज्यादा बड़ा है कि गिमिक्स दिखा दिखा कर भी चीजें बेची जा रही है और मोबाइल फोन इंडस्ट्री के अंदर तो यही काम हो रहा है। लेकिन लिटरली मोबाइल फोन में जो हम AI हो रही है और एग्जैक्टली में जो AI है उसमें जमीन आसमान का फर्क है। फ्यूचर में हम अलग अलग टाइप के इंप्लीमेंटेशन, अलग अलग चीजें देखेंगे AI की, जो अभी कभी हमने सोचा भी नहीं था कि AI ऐसी चीजें भी कर सकता है। और इसके साथ ही AI से रिलेटेड रूल्स एंड रेगुलेशंस भी देखेंगे, जो आज के समय में रूल्स रेगुलेशन कुछ आ गए, लेकिन आगे चल के इसे और स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है जिससे AI का कोई मिसयूज ना यहाँ पे कर सके। बाय द वे, ये मैंने कुछ बात करी AI के ऊपर, कुछ टॉप कंपनीज के ऊपर और क्या चल रही है पीछे की कहानी। आप लोग AI का यूज करते हो नहीं करते, जो भी आपको ओपिनियन नीचे comment बताओ और वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो अगर आपको कुछ इंटरेस्टिंग AI और Tech में अगर आपको इंटरेस्ट है तो। थैंक यू बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं अपने अगली वीडियो के अंदर। Good bye.